Hello friends, welcome to our channel AJ medicines. मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ फिर से हाजिर हूँ। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है Ocid Q R S twenty M G tablet. Ocid Q R S twenty M G tablet के मैं आपको use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो कर लो लाइक, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी इस चैनल पे लेके आता हूँ। तो बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक नोटिफिकेशन के थ्रू जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। Ocid Q R S twenty M G tablet एक एलोपैथिक दवा है, जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से पेट में एसिड की मात्रा बढ़ जाने पर एसिडिटी की प्रॉब्लम होने लगती है, उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ साथ और किन किन कंडीशन में इसका यूज़ होता है मैं आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा और बताऊंगा मैं आपको इसे लेने का सही तरीका। उससे पहले मैं आपको दिखाता हूं इसके पैकेजिंग, आप स्क्रीन पे देख रहे होगे। Ocid Q R S twenty M G tablet, यह एक पत्ते में बीस टैबलेट होती हैं और इसे एक पत्ते का प्राइस होता है लगभग एक सौ दस रुपये, यानी one hundred ten rupees only. Company इसे बनाती है जायडस कैडिला और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है Omeprazole मैग्नीशियम ट्वेंटी एम जी। चलिए दोस्तों मैं बताता हूँ इसे यूज़ किन किन कंडीशन में किया जाता है। दोस्तों किसी के पेट में अल्सर की प्रॉब्लम हो उसमें से यूज़ किया जाता है, या फिर किसी के पेट, गले व सीने में जलन होता हो बहुत ज़्यादा गैस की वजह से, उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है, या फिर किसी का पेट बहुत ज़्यादा टाइट रहता हो और गैस पास ना हो पाती हो, उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल किया जाता है, या फिर किसी के आंतों से रिलेटेड प्रॉब्लम हो उसमें इसे यूज़ किया जाता है। साथ साथ मैं आपको बता दूं, जिन लोगों को कब्ज़ की प्रॉब्लम रहती है, पेट साफ नहीं होता, उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। चलिए अब मैं बताता हूं इससे यूज़ करने का सही तरीका, यानी इसके डोज। दोस्तों इस टैबलेट का इस्तेमाल सात साल से चौदह साल के बच्चों में आधी टैबलेट सुबह खाली पेट लेना होता है, नाश्ते से आधे घंटे पहले। और दोस्तों जिन लोगों की उम्र चौदह साल से ऊपर है वो इस टैबलेट का इस्तेमाल एक टैबलेट सुबह खाली पेट नाश्ते से आधे घंटे पहले लेंगे। अगर किसी को दिक्कत बहुत ज़्यादा है तो इसे दो टाइम भी दिया जाता है, सुबह शाम के हिसाब से। शाम को भी आपको खाना खाने से आधे घंटे पहले ही लेना होता है। दोस्तों वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट हम यूज़ करना चाहते हैं उसके साइड इफेक्ट हमें मालूम होने चाहिए, साथ साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आपका कोई सवाल हो मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकते हो। हो सकता है रिप्लाई करने में थोड़ी देरी हो जाए, लेकिन मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। चलिए दोस्तों अब मैं बताता हूँ किन लोगों को अपनी मर्जी से इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। सात साल से कम उम्र के बच्चों को ये अपनी मर्जी से नहीं लेना है, ना ही उनके पेरेंट्स उन्हें दें।
और जिन लोगों को लीवर से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, वो लोग भी इसका इस्तेमाल अपनी मर्ज़ी से ना करें। अगर ये लोग इस्तेमाल करना चाहते हैं तो पहले डॉक्टर की सलाह लें, उसके बाद इस्तेमाल करें, या फिर अगर डॉक्टर उन्हें देते हैं तो इस्तेमाल कुछ दिन के लिए कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब मैं बताता हूँ इससे होने वाले बेनिफिट्स। दोस्तों, किसी को पेट में अल्सर की प्रॉब्लम हो, काफ़ी समय से वो परेशान हो, तो ये अल्सर की प्रॉब्लम को ठीक करने लगता है। धीरे धीरे आपकी अल्सर की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और जिन लोगों के पेट में व सीने में और गले में जलन होता है गैस की वजह से, तो अगर वो लोग इसका इस्तेमाल करते हैं तो पेट के जलन और सीने की जलन और गले की जलन में आराम मिलेगा। और जिन लोगों का पेट टाइट रहता है, गैस पास नहीं हो पाती है, वो लोग अगर इसका इस्तेमाल करें तो उनका नॉर्मली गैस पास होगा। साथ साथ मैं आपको बता दूं, पेट में एसिड बनने की वजह से आंतों को भी बहुत क्षति पहुंचती है, तो ये आंतों से रिलेटेड प्रॉब्लम को भी ठीक करता है। और जिन लोगों को कब्ज़ की शिकायत रहती है, पेट साफ नहीं होता है, उन लोगों का ये पेट भी साफ कर देता है। और दोस्तों, जिन लोगों को खट्टी ढकार की प्रॉब्लम है, एसिडिटी की प्रॉब्लम काफ़ी समय से है, बहुत ज़्यादा परेशान है, तो उसे भी ये धीरे धीरे ठीक कर देता है। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। दोस्तों, जब आप इस टैबलेट को लेते हो और आपके सिर में तेज़ दर्द होने लगे तो समझ लीजिए आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको उल्टी सा मन या उल्टी होने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर कई लोगों को दस्त लग जाते हैं तो अगर आपको दस्त लग जाए तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर शरीर पर रैशेज वगैरह, चकते वगैरह पड़ने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, कोई भी दवा यूज़ करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवा यूज़ ना करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। शॉर्ट वीडियो लाने की कोशिश करता हूं ताकि आप लोगों का समय बचा सकूं और आसान भाषा में वीडियो लाता हूं ताकि सब तक पहुंच सकूं। तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.